Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो आप में से काफ़ी लोग मुझसे पूछ रहे थे कि सर आप इवैल्यूएट करते हो जब आंसर को, तो क्या आप फीडबैक में बताते हो कि आंसर को लिखना कैसे है, क्या उसको कैसे बेटर बनाना है, क्या आप ये भी बताते हो? तो मैं आज आपके साथ एक फीडबैक शेयर करने लगा हूँ। आप ये वाला फीडबैक देखो एंड उसमें मैंने किस तरह से उसको, अ, बताया है कि कहाँ कहाँ पे गलतियाँ हैं और कैसे आप उसको इम्प्रूव कर सकते हो वाइल राइटिंग। तो this feedback will give you an idea that, uh, uh, किस तरह का सपोर्ट मैं प्रोवाइड करता हूँ in terms of, uh, making them understand how to write a good answer. And, uh, एक और अच्छी सरप्राइज है कि आरबीआई का एक, uh, पूरे program का मैंने एक अच्छा प्लेटफॉर्म भी क्रिएट कर लिया है, जो हो सकता है किसी वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा। एंड, uh, uh, और वो काफ़ी हेल्पफुल हो रहा है फॉर the current candidates. और वहाँ पे सारे नोट्स और सब कुछ आप एक ही जगह पे एक्सेस कर सकते हो, जितने भी मेरे रिसोर्सेज हैं वो सब आपको एक ही जगह पे मिल जाते हैं। ऐसे नहीं तो अभी आपको काफ़ी सर्च करना पड़ता है, राइट। सो, uh, let's see, आप ये वाला देखो और मेरे को, uh, ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताना कि आपको ये कैसा लगा ये वाला आंसर, और इससे आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी कि एक अच्छे आंसर को बिल्ड कैसे करते हैं। Thank you. यहाँ पे जो क्वेश्चन आपने लिखा है that is on Peter Drucker. Question को थोड़ा ध्यान से पढ़ के समझते हैं, काफ़ी लंबा क्वेश्चन है। In the early phase of management, organization goals were imposed on employees. Okay, however Peter Drucker understood the concept of consent and introduced MBO. ठीक है, discuss how the concept of MBO was revol-, has revolutionized the working of organization. बहुत ही थिन लाइन है इस क्वेश्चन में, मैंने बहुत लोगों का गलत किया ये क्वेश्चन। I hope देखता हूँ कि आपने कैसा लिखा और फिर मैं बताऊंगा कि क्या गलत करते हैं लोग एंड में, right. As per the F W Taylor, management is art of knowing. ये टेलर की कहानी से हम क्यों शुरुआत कर रहे हैं? हाँ, टेलर में जाने की ज़रूरत क्या थी, राइट? सिंपली आप मैनेजमेंट को डिफाइन कर देते अगर डिफाइन ही करना था। क्यों मैं इस चीज़ के लिए मना कर रहा हूँ, मैं बताता हूँ। मेरे को इससे प्रॉब्लम नहीं है कि टेलर की डेफिनेशन आ रही है, मुझे इस चीज़ से प्रॉब्लम है कि क्वेश्चन कहीं भी साइंटिफिक थ्योरी के इन अराउंड नहीं घूम रहा। तो जब इंस्ट्रक्टर आपके आंसर को पढ़ेगा और देखेगा कि आप टेलर से कहानी को स्टार्ट कर रहे हो, टेलर की बात कह रहे हो, तो उसको लगेगा कि हो सकता है कि आप साइंटिफिक मैनेजमेंट वाली साइड पे जाओगे। ऐसा ज़रूरी नहीं है, राइट, लेकिन हो सकता है। तो मेरा कहना है हम इस तरह के कंफ्यूजन को अवॉइड कर सकते हैं। Early theories of management, uh, classical, neoclassical, such as scientific theory, Taylor, Principles of Management by Henry Fayol, Bureaucracy, Max Weber, bombard कर दिया आपने तो यहाँ पर एकदम, all focused on the top down approach. अब सिंपली लिख देते हैं यार, इतना सबके नाम और सबकी थ्योरी क्यों लिख देते हैं? Earlier theories like, uh, classical and neo classical theories, बस सिंपली ऐसे लिख करके मेनली फोकस्ड ऑन, जो भी फोकस्ड था top down approach of goal setting पे उन्होंने फोकस किया, ठीक है। एंड वेयर इन the, और एक ना मुझे एक कॉमन ट्रेंड मैं क्या देखता हूँ कमल, कि आप ना कोशिश करते हो कि मैं किसी तरह से ना एक फ्रेमवर्क बना लूँ कि भाई मेरे को हर आंसर में एक डेफिनेशन देनी ही देनी है। ऐसा ज़रूरी नहीं होता, राइट, हमेशा हम ऐसा सब थोड़ी करेंगे। अ, जैसे यहाँ पर आपका डेफिनेशन ना मुझे ऑड लग रहा है, क्योंकि कोई कहानी जहाँ से शुरू की आपने, सेकेंड लाइन जहाँ से आप लिख रहे हो वही उसका राइट स्टार्ट था एक्चुअली में। आपको ज़रूरत नहीं थी डेफिनेशन में भी जाने की, बल्कि आपको ये कहना चाहिए था कि मैनेजमेंट बहुत इवॉल्व हुआ है over a period of time, उसमें बहुत सारी थ्योरीज आई हैं और वो थ्योरीज ये ये थी और उन्होंने उनका फोकस इसी तरह से था गोल पे, तो बहुत बढ़िया कहानी सेटअप होती। और चलो I hope कि आपको इससे लर्निंग मिल जाएगी और आगे आप सही कर दोगे। ओके चलो, सेंट्रलाइजेशन और ये वो, ठीक है। With the evolution of management, अब देखो आप आखिर आ ही गए ना इवोल्यूशन पे, तो इवोल्यूशन ऊपर ही चला देते हैं यार। Peter Drucker in 1954 give the concept of consent. अब यहाँ पर भी देखो, जब आप किसी आंसर से किसी पॉइंट से, मतलब एक कहानी आप बता रहे थे, एक प्लॉट से एक दूसरे प्लॉट में मूव कर रहे हो, आपको अर्लियर थ्योरी से पीटर ड्रकर की थ्योरी के एनवायरनमेंट में जाना था, तो आपको वो ट्रांजिशन देना चाहिए था कि उसमें प्रॉब्लम क्या थी, और उसका प्रॉब्लम आपने यहाँ बताया भी है, resulting into employees low motivation and unhappiness, ठीक है। एंड this led to, यहीं पे कहानी जोड़ देनी थी, इवोल्यूशन वोल्यूशन की जरूरत ही नहीं थी, आपको सिंपली लिखना था this led to the growth of modern management and modern thinkers like Peter Drucker in 1954। तो वो एक काफ़ी अच्छा कनेक्ट स्टैब्लिश होता आंसर का, वो यहाँ पे मुझे होता हुआ दिखा नहीं, वो कनेक्ट इंपॉर्टेंट होता है। ओके, तो क्या पिक्चर की आप कोई कहानी भी बताओगे यार तो एक सीक्वेंस में चलाएँगे ना, अगर हम सीक्वेंस में नहीं चलाएँगे तो कहानी का मज़ा कैसे आएगा, राइट? वो थोड़ा इंपॉर्टेंट होता है। आ, ठीक है, तो that is management by objective. ठीक है, मैनेजमेंट ऑब्जेक्टिव की कहानी आ गई। Management objective can be defined as a process in which the superior and subordinate jointly identify its common goal, define its individual major area of responsibility in terms of result expected of him. इतने लंबे लंबे सेंटेंसेस हम क्यों बना रहे हैं यार, कहीं फुल स्टॉप लगाओ, कहीं कॉमा लगाओ, मतलब कहीं फुल स्टॉप तो लगाओ ना, एक सेंटेंस खत्म करके भी तो आप दूसरा सेंटेंस शुरू कर सकते हो। क्योंकि अगर एज एन इंस्ट्रक्टर मैं इसको पढ़ रहा हूँ, मुझे इसको समझने में बड़ा टाइम लग जाएगा कि आप क्या लिख रहे हो। ठीक है, मैं दोबारा पढ़ता हूँ कि आपने एग्जैक्टली लिखा क्या है। Management by objective can be defined as a process in which the superior and subordinate jointly identify common goals, full stop. उसके बाद आप मेरे ख्याल से आप यहाँ पूरा प्रोसेस बताने की कोशिश की, उसके बाद आप आगे बताते हैं in this process they define each area of responsibility and also their expected outcome. ऐसे आप इसको फुल स्टॉप देके लिख सकते थे। And in the end, last में फिर ऐसे लिखते हैं, and in the end they measures the standard against the, the actual, right? That is what the purpose is. Uh, तो बेसिकली आपने सब कुछ एक ही जगह पे डालने की कोशिश की और उसकी वजह से कहीं ना कहीं बहुत लंबा हो गया वो। In the MBO firstly the organisation goals are and, अब देखो फिर सेम बात, अब यहाँ आपने लिख ही दिया कॉमन गोल्स करते हैं, फिर जॉइंटली लिख रहे हैं, हम क्यों रिपीट कर रहे हैं, इसकी जरूरत क्या है, ये रिपीटेशन की जरूरत क्या है, हमें जरूरत ही नहीं थी इसकी। Let us now enlighten, अरे आप इनलाइटन वर्ड क्यों यूज कर रहे हो, इनलाइटन की जरूरत क्या है? Let us now enlighten मतलब ये तो कोई मतलब कहते हैं ना कि कोई इंस्ट्रक्टर किसी को कहता है कि भाई चलो मैं अपने स्टूडेंट को बोलता हूँ let us now I let me enlighten you with my own thoughts, इस तरह से लाइक इंस्ट्रक्टर को आप इनलाइटन नहीं करोगे, राइट? तो कहीं ना कहीं ये जो वर्ड्स का थोड़ा सा ये है वो भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कि हम क्या लिख रहे हैं, right? How MBO has revolutionized this working of the organization. So let me let me discuss, आप सीधा लिख देते let me discuss uh, some of the points that how MBA has revolutionized. Simple, आप इनलाइटन नहीं करोगे, आप किसी को डिस्कस करोगे, राइट? आप पॉइंट्स बताओगे।
तो पहला आ गया increase in the motivational level of the employees as the process of MBO, the goals are jointly set by the employees and this this is ठीक है। दूसरा stimulation of change in the dynamic and world changing as the constant employee. अच्छा पार्ट ये है कि uh, कहीं ना कहीं आपने एग्जाम्पल अच्छा लेकर समझाया है तो वो चीज़ मुझे सही लगा, मतलब एग्जाम्पल इन द सेंस कि पॉइंट वाइज आप पॉइंट पॉइंट अच्छा बना रहे हो, उसका एक्सप्लेनेशन अच्छा दे रहे हो, वो मुझे अच्छा लग रहा है। ठीक है, moving on to the third one, better communication and hereby the bond less friction. इतना लंबा पॉइंट की क्या जरूरत है यार, बेटर कम्युनिकेशन सिंपल आगे पॉइंट में एक्सप्लेन करते थे जो भी लिखना था। यहाँ पे टू वे कम्युनिकेशन होता है जिसकी वजह से थोड़ा सा लेस फ्रिक्शन होती है और कम्युनिकेशन थोड़ा इन्हांस हो जाती है। और इसके बाद inculcating the sense of responsibility in leadership, MBO also brings the sense of responsibility in the subordinates. अब देखो यही पॉइंट है और यही एक्सप्लेनेशन है, तो यार पॉइंट और एक्सप्लेनेशन में कुछ डिफरेंस तो होगा ना। अ सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी, ठीक है, या लीडरशिप, लीडरशिप स्टाइल में कहीं ना कहीं इससे इंप्रूवमेंट आता है, राइट, कहीं ना कहीं आप वो लिख सकते थे। ओवरऑल, ओवरऑल प्रोडक्टिविटी ऑर्गेनाइजेशन की बढ़ती है, ऐसे आप लिख सकते थे, राइट। ओके, पॉइंट वाइज ठीक है। और जो एक थिन लाइन था जो मैं कह भी रहा था वो आपने कहीं ना कहीं क्रॉस कर लिया है, क्योंकि ज़्यादातर लोग इसमें क्या कर रहे थे वो प्रोसेस एक्सप्लेन कर देते थे और ये वाली बात जो सारी थी वो लिखते नहीं थे, तो इस वजह से वो वाला पार्ट तो आपने सही सॉर्ट आउट किया है, तो इसलिए मैं उस पॉइंट ऑफ व्यू से आपके आंसर से इंप्रेस हुआ, लेकिन काफ़ी जगहों पर आंसर डिसअपॉइंट भी करता है in the initial part. With the points stated above, it can be concluded that management by objective revolutionized the working of employees by bringing motivation. By bringing motivation, uh, ये थोड़ा सा मुझे मोटिवेशन uh, की तो कोई आपने बात ही नहीं की थी यार, ऊपर कंक्लूजन में एकदम से मोटिवेशन आ गया, keeping two way communication and streaming the setting of goals. हाँ यही लिख देते ना, streaming of setting of goals और टू वे कम्युनिकेशन। ये थोड़ा सा ना डाइवर्स हो रहा है। Uh, as a theory, MBA makes a lot of sense, help employees in getting involved into setting company goals, and they are more likely to share management. Uh, थोड़ा सा आपको बताना चाहिए था कि एमबीओ का लाइक एमबीओ कितना रिलेवेंट हो रहा है, हो गया है, और रिलेवेंट कितना ज़्यादा ऑर्गेनाइजेशन में अब यूज़ होता है। इस तरह से कुछ कंक्लूड करते हैं आप, including the summary of which you have written. तो कंक्लूजन मुझे ओके ओके लगा। पॉइंट जो मेन बॉडी पार्ट है वो काफ़ी पसंद आया। इंट्रोडक्शन में काफ़ी सारे चेंजेस थे जो आपको कर सकते थे, जो मैंने आपको बताया भी कि आपको करना चाहिए। और ओवरऑल मैं इसको एक पुअर टू एवरेज कहूँगा। मैं इसको बहुत पुअर भी नहीं कहूँगा कि मेन बॉडी पार्ट अच्छा है तो इसलिए मैं पुअर तो नहीं कह सकता इसको, बट एवरेज रेटिंग दूंगा इसको, अराउंड मे बी 5.5 और 6 out of 10 for this one. But थोड़ा सा ध्यान से लिखो, इनफैक्ट रीड करो लिखने के बाद, that would give you a good idea. आप खुद को भी क्रिटिकली, लाइक खुद अपने आंसर्स को भी क्रिटिकली इवैल्यूएट कर सकते हो, right, before that, before you submit it to me. Okay, thank you so much, और let's meet in the next answer. Thank you.